हेलो एवरिवान आएम गौराव और वाचिंग माय यूटीब चैनल फिजिक्स पाट शालात तुम्हें जो आज अज अटोपिक है इस फोर क्लास से लेवन दशाप्र नेम इस रोटेशनर मोशन कि अंग्ड टॉपिक और टुडें इस अंगुलर मोमेंटम लास्ट बीट लेक्शन में कवर किया था मैंने टॉर यह मोमेंट ओफोर जिसे बोलते थे यह पूर की बारे में सारी इंफोर्मेशन में आप लोड़ कर अपने डॉब का वीडियो लेक्शर नहीं देखा तो पहले मॉइन स्बय्न और मां से उसका वाले हैं चलिया तो बात कर लेते हैं अंगुलरमिन्तम की कि तो जैसे आपका टॉप वैसे ही घ्र है आइंग लर मोमेंटम् जो है यह आपका हुटा है मोमेन्ट ओफ लेन्य आम कि और अपकी कोई बॉटी है थिकया ते किक व सकले उसका मुमेंट met nika ने चैसे नीन यंहीं मUp आपका आफ मोमेंटम आ है कि उसको हम जादा बहुता है उसको जया पूलते हैं उसकुम क्या बोलते हैं कि पॉइंट के अबॉंट क्या पूलते हैं एक है या पिर आप इस तरह से भी समा से किसी बोरी में कितना जятा रोटेजनल मोचन है यह जो कॉलिटी डिफाइट करेंगी वह हैं पाइंगुलर मुमेंटम अगर चैनल contribution है लीनियर मोमेंटम जो था आपका वो एक इसलेशनल फॉसं किसी बॉड़ दी में कितना है इस बात को बता रहा था इसे मोरे अधियुब किते नर्टीशनल मोशन है ठीप है हुआ हुआ है अ झा है it is defined as moment of linear momentum moment of linear momentum about a fixed point or axis of rotation कि पॉइंट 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 और एक्सिस ऑफ रोटेशन तो किसी फिक्स्ट पॉइंट के बाउट किसी बॉटिक के लीनियम का मॉमेंट क्या है और प्रोस पी क्या है वो या फिर आप इस तरह से बोल सकते हुँ का सकतिव का विर्टर क करे दिद लूटेशन उनि पॉटेशन उनिच कि यह रही तो कोई रोटेटिंग बोडी है जो रोटेशन कर रही है उसके अंदर कितना रोटेशनल मोशन है यह जो क्वाल्टी आपकी डिस्क्राइब करें उसका नाम है एंगुलर मोमेंटम ठीक है तो इस एंगुलर मोमेंटम को हम कि सिम्बल से तो करते हैं देखें तो इतो डिफिनेशन होगे तो भी मीजर कैसे होता है जरा भूबी देख्रों आप इटीज मीजर्ड वाइट क्रोस प्रोड़क्ट ओप झाल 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 जातां टो पोजिशन है इस्पें बॉल्डिय आपकी मूब करें तो उसका उसका पोजिशन वेक्टर और उसका जो लेनर वेंटम एंब वेक्टर उनके वोलते हैं एंग्लों मेंटम पर की जो फॉर्म न आएगा वह से आएगा एल वेक्टर इस इकल टू आर वेक्टर क्रोस पी वेक्टर अब ये आर क्रोस्पी क्या है वो आपको समझ रहा है क्या तो आदें पी चीज है ठीक है मैं यहां पर फिगर आपके लिए बना देता हूं डेफिनेशन अब दे नोट कर लिए होगी मान लिजे आपके पास यह को डेशन प्लेन है और मान लिजे ओरिजिन दे रखी आपको और एक पार्टिकल को यहां पर है जो कि किसी डारेक्शन में मोग कर रहा है मान लिजे इस तरह से वी वेक्टर इसकी विरॉसिटी और इसका मास है वह क्या है और अगर इसकी पोजिशन को हम देखें यह आजाएगा आपका पोजिशन वेक्टर तो अब मोग के एबाउट इस पॉइंट मास यतना अच्व मास है अच्छी त आपका आao प्रॉसपी है सभी के लिए गया है जो आ वेक्टर प्रॉस्टी फरॉसremग्ना है यह बड़ी बोड़ी पाइनेट साइश बोड़ी के लिए और पॉइंट मास्क सभी के लिए वैलेड है इस वैलेड फॉर ऑल केसे यह आपका उनिवर्सल फॉर्मला इसमें कोई बोड़ों वाली बात नहीं है एक आप इसमें लिए लगा जो लेकिन आर वेक्टर क्रोस्ट प कि तो भाई कि आर वेक्टर और एंब वेक्टर की बीच अगर हम एंगल थीटा मान लें है ठीक है वी वेक्टर तो और नीचे मालता हूं मैं तकि एंगल तो बड़ा देखे अपने को मान लिए आपका वी वेक्टर है वो किसी इस डारेक्शन में यहां जो एंगल बनेगा यह मान लीजिए ठीटा है ठीटा क्या है एंगल विट्वीन और वेक्टर एंड वीवेक्टर तो जैसा कि मैंने कौई लैक्टर है आपका इंगल से रिप्रेसेंट करते को मैं जalen आत नहीं आप बता हो क्या है तो अव्यागतर एंगल तो आर्फटर क्लास आर्फटर क्रोंोi को सब्सक्राइबए कि पॉइंट से उसकी सब्सक्राइब यह विए इसके पयार पर इसके हैं और जो इसकी विलास्टी है आपको आपको एंगलर मेंटम चाहिए किसी पॉइंट मास का तो पहले देखिए उसकी दिस्टेंस का है और उसकी विरॉस्टी क्या है और मास क्या है तो मास इन्टू वेक्टर हो जाएगा आपका पी वेक्टर है कि यह जानते हैं पीजिकल टू क्या जाता है अगर पी का मौट देखा जाए तो एम इन्टू वी के बराबर आजाएगा इम वी आर जांट इन्टू इन्टू ऑ मिटू आंटू सब्सक्रा जान पर तीटा क्या है फी वेक्टर एंड्ड आर वेक्टर की पी इसका एंगल жांगर आर्पि मुटक्र एंद वेक्टर और प्रिक्र यह पो ऑगया वह इंट सेष्क आम्य पजय दो कि अबकूंस और बात कि समझ में अबसके और सुछांग कर लेते हैं झाल थो आथ सकते हैं तोभले दिटेखने क्यों तरह से विलीक तर देखे बाष दे समझे में कि यहां पर हमने मास ले दिया जो एम है विराश्टी वेक्टर में ने माली एक्स के लॉंग कर रहा है को बॉड़म नहीं है और यह दापने माल लिया अब देखिए यह आपका आर है यहां पर नाइटी मैंने ड्रो किया जाएगी इसको बोल देंगे आर पर पेंडी गुलर कितनी आ जाएगी कि आर साइन थीटा कि आर पर पर पेंडी रोट किसके जो वेराश्टी वेक्टर है उससे पर पेंडी गुलर डिस्टेंस निगालने है आपको जो जो और जिन से मिलाते हुए लाइन आप आगे ट्रांसफर करतों कोई दिकत नहीं इसमें जिस पॉइंट के बहुत आपको एंग्लो मिंटम निकालना है उस पॉइंट से बुजरते हुए लाइन ड्रो कर ली वेराश्टी वेक्टर जो है हमारा उससे पर पेंडी इसको बात परोदों किसके बराबर है और साइन थी रहें के बराबर तो इसको मैं इसे पॉइंटर वेक्टर है उसके पर पेंडी डिस्टेंस कितनी है उससे 90 डिग्री का एंग्ल गुनातों जिस जैंस आगी प्रॉंद पॉइंट ओ वह आपकी कहला है आप पर पेंडी गुलर ठीक है तो वेलोस्टी से 90 डिग्री के एंगल पर आपने डिस्टेंस निकाल दी है तो आप सीथे आप पर पेंडी गुलर भी लगा सकते हूं कोई दिक्टर वाद नहीं है तो इसकी वह लोगर आपको पता है सिथे आप यांसर ल अंसर भी आ रहे हैं यहां पर जो आप साइंतिता है उसको मैंने बोल दिया विरॉस्टी से 90 डिग्री का एंगल पुनात्य वी डिस्टेंस फ्रॉम देपोई दो क्लियर है माल दिजा आपके पास यहां पर औजेक्ट है वी विलॉस्टी से मूव कर रहा था और यह आपके पास था आर वेक्टर यह कहता है आपके पास आर वेक्टर क्लियर है यहां तो एंगल हम ने लिया था वा आपका थ्टा अब हम करेंगे इस वी वेक्टर के दो Помपोनट टो वी वेक्टर कर लेंग यह और यह चरह लेंगे इससे टी नहीं दिवी कि यह वी है तो या जाएगा आपके पास वी कमोस्टी टा एंड इस उलन पी साहन थीसरा कितन ही कित अब अगर हम देखें आर वेक्टर के लोग कोंपोरेंट है वी कॉस्ट तरफ है और आर वेक्टर और वी कॉस्ट तरफ है कि दूनों पैरल गांसर हो गए और यह तो आर से नाइक बनाता है कि ना था तो हम इस तरह से लुकर समझ सकते हैं कि जो भी कॉस्ट चिता है उसका एंग्डर मेंटर निकल क्या रहा है कि अगर पोजिशन वेक्टर के पर्पेंडिप्लर विलोश्टी पता है तो सिध्य उनका मुटिप्लाई कर दिए और मास से मास इंटू इस डिस्टेंस मुल्टिप्लाई इस डिस्टेंस तभी आपका अंसर वही आएगा मास आर और वी और पूट कर तो तभी आपका अंसर वही आएगा तो जो कर सकते हैं पूर लगेगा इसा भी सिस्क्ता कर सकते हैं तो इन तीनों फो मौति हैं जो भी इसलिया आपको दिखता वह फिकर में तो यह किसे पॉइन्ट पॉइन्ट के अबाउट इस तरह आप इसलिए आंसर निकाल सकते हो कि आपका चुछा यह पॉइंट मास्ट का एंगुलर मोमेंटम था किसी फिस्ट पॉइंट के अबाउट इस दा एंगुलर मोमेंटम ओपॉइंट मास्ट अबाउट पॉइंट पॉइंट मास्ट पॉइंट अब हम बात कर लेते हैं डारेक्शन ओप एंगुलर मोमेंटम की तब कहीं पात हम रखने हैं डारेक्शन ओफ एंगुलर मोमेंटम इस दिटर्माइन बाई राइड थाम रूल जब फिर राइड हैंड इस्क्रू रूल तो राइड हैंड थाम रूल और राइड हैंड इस्क्रू रूल को मैंने आपको एक रॉस्टी वेक्टर में समझाया था तो अगर हम यहां देखें आप समझने कुछिस करना है अब ज्यान से आपके पास एक पॉइंट है ओ जिसके वोट आपको एक पॉइंट मास अगरा जिसकी वेरास्टी वेक्टर है इसका मास एम है का को एंग्रम वेंटम ewंट निकालना है अप रिस क्वाइंट मॉइंट मॉइंटर ऊपड़ से dis पॉइंट मास को मिला है जा संब और रहा है वो आर्वेक्टर हैं तो हम जानते हैं आज क्रॉस वेक्टर है यह प्रॉस पी वेक्टर ऐसे आपके पास पॉम्ला और तो आज क्रोस एइंगुलर मोमेंटम को सिंपल है आप आर लॉइक्टान में आएगा उसी डिरेक्ट्ट में वेक्र होगा तो जाहिर सी आपर परपेंडिक्र इन वेक्र पार प्लेन इन विच और वेक्र और आप डाई अब देरेक्शिन निकाने कैसे है तो बाहर तो आपको इस तरह से करना है अपना राइट हैंड फिंगर्स आपस में पर पेंडियू करो इस तरह से आप कर लो इसको ठीक है और जो आपका आर है उसके पैरल कर देनी है फिंगर इस तरह से और वी बेट दरफ मोड देनी है और आपके आएगी इन वाद डिरेक्शन उसको बोलते हैं राइट थम रूड ठीक है और इसकूर देखा जाए इसकूर आप आफ उस पॉइंट पर जहां पर आप रॉड वी की डिर रही है राइट वाद दीक रूड ओर ओर आपनी करना क्या भी आर से वी की तरफ गुमाना है आर से वी की तरफ ऐसे तरफ एस तरफ ऐसे कर गुमाईए इस तरह से करोगे आप पेज कर सो तो अंदर की तरफ जाएगा वो इस क्रूब को और इस तरह से करोगे ऐसे करोगे तो बाहर की तरफ आता है एंटिवलोग वाइस गौने को बाहर आत कर दो कर दो कि लुए ड़ी और उनके जो जो खुमने आपको जिब्धार को स्मॉल एंगल जो घोएप से दूब है ठीक है आप आपका आर वेक्टर ऐसा है और वेक्टर मानने जिया आप यह स्मॉल एंगल है इदर वह लगा बागन शक्रूंड है तो आपको स्मॉल एंगल जी तू पुमने कि इन्वार्स के सिंबल होता है तो अगरेक रॉप वेस्पोर मैं तो एन्वार्स आएगा तो एंगुलर मोमेंटम आपका आउट वार्स आएगा क्लियर है वही देखे इस तरह है अब पहले समझो ध्यान से क्या मान लिए आपका है यह पान लीटर वेक्टर एक तो ऑर्वय सता एक इस तरह है इसको पहले आप एसे थो तो अपर effect और में और और से गुंवना है तो प्रोंड रहे हैं तो एंवर्व इंवाड कि कैसा आएगा इन वार्ट साज़ेगा माननी जए पार्टिकल है जो इस डिरेक्षन में जा रहा है और माननीज यहां पर पॉइंट है जिसके बहुत निकालना है आपको योग्या माननीज आपका आर वेक्टर आर वेक्टर को पहले ऊपर के तरफ शिप्ट करें यूगी कि ऐसे शिप्टिंग करते हैं इसके तुरंट दोनों की टेल को पहले एक जिए पर करना उसके बाद भूमना यह ध्यान रखना ठीक है अब ऐसे भूमने का मतलब कैसा है एंटी क्लोक वाइस एंटी क्लोक वाइस इस केस में एंग्लर मोमेंटम कैसा आएगा भी या आउट वा और आगे शिफ्ट कर लो और फिर घूमो थो आई स्मॉल एंगल वी वेक्टर की तरफ आपका आंसर क्या जाएगा आउट वाइसा एसा अग्लिया वियो दर दिए बाहर के बाहर की वाइस तो चाहिए तो आप राइट हैंड रून से भी कर सकते हो चाहिए तो सिंपल ट्रि तरफ आएगा और भी किले लेख लिए वरूंगी तब ऐसा होगा ठीक है कि तो सिंबल था डारेक्शन निकालना भी अपने सीख लिया कि युद्ध बगेरा था बहुत इसली निकाल सकते हो यूनिट क्या जाएगी यूनिट देहें क्या जाएगी इसकी एम के लिए किलोग्राम वे के लिए मीटर पर सेकेंड और आर के लिए मीटर तो किलोग्राम मीटर स्क्वार पर सेकेंड क्या होगी इसकी यूनिट होगी किलोग्राम मीटर स्क्वार पर सेकेंड या फिर इसको हम बोल सकते हैं जूल इंटू सेकेंड जूल सेकेंड भी एंग्रों वेंटम का ही है एसाई में या आगे आपनी CGS में योगे यूनिट डियरेक्शन और फॉर्म ले तीनों के हमने बात कर ली जो एंग्रों में होता है आपसे कितने कितने पॉंडे पॉसिवल है मैंने बताया आपको M V R सैंट थीटा M V R परपेंड डिवलर M R परपेंड डिवलर डियरेक्शन कैसे निकालते हैं राइट हैंड थम रूल से राइट हैंड इस्क्रू रूल से यह फिर आप सिधे याद कर लो अगर R वेक्टर और V वेक्टर की टेल एक जगह पर हो तो R वेक्टर से भी वेक्टर थूँए स्मॉल एंगल अगर आप चलते हो क्रॉक्वाइस तो एंग्लर मेंटम की बाद किसी पॉइंट मास की किसी पॉइंट के बाउट चुटा सा पार्टिकल है उस वे पॉइंट के बाउट आप इस तरह से निकाल लोगी बहुत इसली आप निकाल सकते हो कुछ खास इसमें है नहीं समझाने का चलिए आपको कैसं इंगे जिया एक को पार्टिकल जो औरिजिंसर त्व कि माननी चापके पास औरिजिंस से एक पॉइंट है कवेजके पांट कॉइंट में के 4 कॉमा 3 की दिस्टेंस पर फॉइंट है का अब पॉर सिथी धिस्टेंस पर एक पॉयंट नहीं मतलब एक पार्टिकल है आपका जिसके कोडिनेट 4,3 है 4,3 कोडिनेट पर एक पॉइंट मास है हमारा जिसका मास तो दे रखा है वन के जी एंड इट्स विरॉस्टी जो इसकी विरॉस्टी है वह आपकी भी दे रखी है आपको 10 मीटर पर सेकेंड 10 नहीं 10 रूट 2 मीटर पर सेकेंड दे रखी है यहां पर जो एंगल बन रहा है वह 45 है जैने एक पार्टिकल है विच इस एक 4,3 कोईट मास के उसकी जो वेलॉस्टी है फ्रॉम होर्यॉंटर इस एक 45 डिग्री एंड वेल्यों वेलॉस्टी इस वेलॉस्टी स्टैं रूट 2 मीटर पर सेकेंड दे मास पार्टिकल इस बन कीजी अब आपको करना है फाइंड एंगर मोमिंटम आप पार्टिकल अबाउट ओरिजिन ठीक है चलिए भाई सुलिशन की बात कर लेते हैं देखेंे आपके पास जो अर्वेक्टर है आर्वेक्टर प्रॉस्टी वेक्टर आपको पता है बहुत ईजली तो आप क्रॉस प्रोडख जानते हो बहुंसे भी कर सकते हो इसके राव आपके पास अगर मैं इसको मिराता हूं इस जगे से ऐसा तो यह आपके पास आर वैक्टर भेटर तो अच्छा आर वैक्टर और सेम डारेक्शन में नहीं वह आपको लग रहे हूं कि all です Влад वे along और भी में एंड ऑफिस्टर की बात करो जो फॉइंट है जिसके पोजुशन है तो आ कि अमेटर आपका ौतर कि एदैर कि प्लस तरया जाएका फिल्कल है सिंपल है और वेरास्टी बे पेटर आपका का 45 डिग्री पर है जिसकी वैल्यू है आपकी कितनी 10 रूट टू एक कॉंपरेंट आ जाएगा वी एक्स जो आ जाएगा सिज़े 10 रूट टू इन्टू कॉस्ट को मद्दब बन बाई रूट टू तो टैना जाएगा ऐसे आपका व्या जाएगा साइन 45 भी बन बाई टू होत अर्वेक्टो प्रोज पी वेंटेरा की वैल्लू एक प्लस त्रीजे का सब्सक्राइब गाएगा बेटर क्या होता है आपके पास आपका मास की वेल्यू तो बन यहां पे अब क्रोस के से करते हैं आपको ध्यान होगा आई का आई से जीरू आता है आई का जैसे करें पहले तो 40 कि आई क्रोस जेगा आई से करना है कि थर्टी के आदे जेकर जब जैका जिसके नहीं आता है तो पहले आप वीडियो रbrisan कर देखकी जीएफिर करोड़ाए यां craziest लीकिति Alm में आएगा वह तो प्लस में आई मुटिप्लाइब जेगे क्रोस आए करें तो आई जाएगा जैगा एक जब सब्सक्राइब करेंगें ठीक है आई जैसे करेंगे तो क्या मिल जाएगा प्लस का प्लस का प्लस और जे प्रोस करोंगा जे प्रोस से उल्टा चलना पड़ेगा तो माइनस के मिल जाएगा कि अंजर कहा जाएगा टैन के कैप कि आपने पास के कैप मतर जो एंगलोमेंटम है वह जैसे इसकी वैल्यू कितनी है इस तरह से आपका अंसर आजाएगा ठीक है इसको आप अल्टरनेट तरीके से भी जेख सकते हो अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहूं तो एक अल्टरनेट भी मैं आपको शिफा देता हूं इस तरह से आपके पास एक पॉइंट भी यह था आपके पास आप क्या करोगे विर्वॉस्टी के द्वगत द्व दोब लोगे एक हो जाएगा आपका वी एक में एक हो जाएगा आपका वी अगर वी ये मैं इस तरह से बढानू आगे तेक है यहां जो कॉम्पोडेंट आ रहा है इस तरह से यहां का आर एक से वह भी ये से नाइंटि बना रहा है कि यहां पर एक डिस्टेंस आएगी यह जो कि आर वाई कहला है अगर यह आपर बीच में कि यहां पर आपको नटी बना रहा है किससे वी एक्स से वी वाई से बना रहा है डिये और भी आइप्ट बनाता है रख कर लेंगे म के वी इंटू आर पर पर पेंटिब्लर इससे करके देते हैं क्या अंसर आने वाल है तो अगर रहां से देखिए हमारे पास एक तो वी वाई वैक्टर है और यहां पर अपने पास पॉइंट हो है आपका पॉइंट मास है यह तो है तो बाइब को पीछ बनाता हुआ रहेक्ष है एक नहीं तो आरेक्स का यह पर पेंटिबलर और वी एक्स और वी वाइड़ों की वैलू टेंट एंगे आपको बता है आरेक्स आपका पॉड है और आरवय आपका थ्री है यह पॉइंट गोषब मत रहे रहा आरेक्स और और वाइट टी यहां से आपका जो एल आएगा इस केस के लिए वो कितना आएगा मास तो बन मास क्या हो गया वटन वी कितना है वीवाइड दस अबने पिले और एक्स तरह ह है और इस तरह है ऐसे बहुत आगे शिफ्ट करों दुनों टेल मिला दो यह से घुमों एंटिव वाइस है मत्तब बाहर की तरह डारेक्शन है कि इस एंडर मेंटम डिरेक्शन कैसे आइगे आउट वाड इस इंबल आउट वाड के लिए हैं आउट आउट वाड का मत्तब है तो के कैप भी लगा सकते हैं तो आउट वर डिरेक्शन में यह है और अगर हम देखें कि इव है किopot theorem op चांब यह किबात कर लेते हैं जिस तरी偏 यह थी प्रस्फप करें सकते हो कोई धीकताश्टी बास शर्फ आप सर्फफ। समझा रहा हुँ है क्रतिए कि यह यहां पर भी एला जाएगा डिरेक्ट कि एल कितना जाएगा एम तो हो गया बन वी एक्स हो गया जाएगा 10 और और यह थी एना तो थर्टीं है अजया फ्रat पोटई कि अब इसकी डीरेक्शन देखें वाट किसे कि आपसे आर्वे ऐसा है कि यहां पर देखें कर लिए इस तरह से किसकी और एक सब्सक्राइब कर दो कैसे कुम रहे हैं कि आउटवर डारेक्शन आ रहे हैं तो अब नेट मोमिन्टम क्या हो जाएगा एल एक एल आउटवार्ड एक आउटवार्ड दोनों वेक्टर फॉर्म में आइड करने तो आउटवार्ड निगेटिव कितना जाएगा टैन कि से आउटवार्ड दिरेक्शन नों आउटवार्ड को पॉस्पेमा लिया इन वार्ड निगीव माद लिया है आपना अब ना अब मतला मारा आपन्या जुए मिकर्टर दों चिंपल जानकी ऑलीं है चलिए एक आज और समस्ते हैं आगे है कि अगर अगर बात होई एक वेशन भी कर लिया हमने कुछ और समस्ते हो करते हैं मन लिजाग के पास यह ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो यहां से एक प्रोजेक्टाइल है जिसको हमने प्रोजेक्ट किया है माल लीजिए टैन मीटर पर सकेंड से थर्टी सेवन डिग्री के एंगल पर और जो पार्टिकल है इसका मास्ट टैन केज है ठीक है फाइंड अनला मॉम्न डेट के से लिएके अ 50काँ about origin when it will be at its highest point ठीच सम्जानती क्या करेगा प्रजेटर मोशन करेगा और जो इसका पात होगा इस तरह से पात आजाए सुल्यूशन करने देखो प्रजेशन अपनोट पर और उसके बाद देखें सुल्यूशन करें सुल्यूशन हो गया सुल्यूशन की बाद कर लेते हैं है यह हो गया आपका मैक्सिमम हाइट अब हम जानते हैं जब इस समय पार्टिकल यहां होता है तो वह एक यह डायक्स चलता है और यहां पर जो वराश्टी होती है वह होती है वी एक्स इसके बराबर होती है यूएक्स के बराबर कि अब यूएक्स कितनी है टैन कॉस्ट थर्टी सेवन इस फोर बाइब तो कितना जाएगा एट आजएगा एट यहां रखा है एक यहां पर आएगा एक यहां पर आएगा इसको बोलेंगे जी उसान थर्टी सेवन कि आजएगा आपके पास यूएक्स कि यू फोडर थिस सेमेंट इंटा फोर मैं पाइब तो जो निकालना हो अगए तो दिलएक्स मत्यों इस समय पे निकालना है किसट पाइघ्ची तरह इस तरह से ऑपोर है जो विश्सक्ट तरह से अगर इस विलास्टी को मैं पीछे एक तरफ बढ़ाता हूं ऐसे तो विलास्टी जो है उसकी पर प्रेंडियों डिस्टेंस फ्रॉम पॉइंट टू कितनी है यह तो है तो यहां देखिए वही भी रहेगी वह पीछे पढ़ा हूं तो विलास्टी से नाइटी डिग्री पर जो डिस्टेंस आएगी फ्रॉम पॉइंट ओ जिस पॉइंट के पॉइंट निकालना है तो और जिन से इस विलास्टी के पर पेंडियों डिस्टेंस यह तो रहेगी जो प्रीटी बनाएगी इस पर रहो है कि तो एंगुलर मोमेंटम क्या जाएगा में विलास्टी कितनी है एकडियों और आर पो है सब्यांट क्या है आपका चल्याइच आप क्या होता यज़ को उत्या होता है यू स्कौायर साइट्स क्वायर थीता पहॉन मेंची और हॉक्त हम किसमें प्रोजेक्ट एल्पोशन में जो कितना है टैन था तो टैन स्पार हो जाएगा 37 तो टैन से टैन कर जाएगा 800 प्रीवद्वन नाइभ थिफ़ेयर था तो नाइभ वैट्वन टीव साथ एंगे बदाएं थे वैपिकर ठीक है थर्टीट मैंडेशा है नाइग कुछ आगया तू एक तू एक जूट पर शेंग तुल सेकेंड तो अब अगर डारेक्शन देखें तो हमें पता है जो डिस्टेंस है आज इस तरह से और वी तरफ मोरना है या पिस समझ दो कि अब किस तरह दी कुम रहे हो क्लॉकवाइस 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 अब क्या होता है इंवाल डिरेक्शन देखें अंदर अग्या तरफ यह आर वेक्टर है कि शिप्टिंग करते हैं यहां पर आर वेक्टर और वेक्टर वेक्टर तो आज से भी तरफ मुड़ते हैं क्लॉकवाइस तो आप जानते हूं क्या आता है और एंट्यूर्वाइस में बाहर के उड़ाता है कि यह क्या वाइशन भी होगे हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है चोटे-बूटे और बाते को भी समझ लेते हैं है एक और प्रस्चन देखो ज़राओ यह क्या है जराब देहां से देखो इस पार्टिकल moves along X axis with speed V then its angular momentum अस्थार विजन अर डॉजन ट्वार्ड़ लाग्ट एंज दो मैंज से विए यॉए गॉए यॉए रॉग यॉविए लेगा का फिर्चान धॉए लेगा कर देन् तूंछ झाहिए यॉवाल कर दिने चाहिए इस चेंजें डारेक्शन इस इननना अब जो तो यह चेक्ट यह चाहरा आप्सें रिखने क्या अंसर आने वाले इसका अब ध्यांस से देखो मास वी और पॉइंट जिसके अब निकारना हो यह है एक पार्टिकल थाप के पास कि अगर हम ध्यान से देखें अगर हम ध्यान से देखें तो इसकी जो विरॉस्टी वेक्ट्री हमेशे चाहिए तो इस चाहिए यहां पर एक कुछ दिर बाद कहीं होगा तो अगर इस लाइन की दिस्टेंज देखी जाए यहां से मान लिए इस तरह से मैंने भी वेक्ट्र लिया तो यह क्या जाएगा आपके पास आर पर पेंडी कुडर और इस पॉइंट को अगर मान लेते हैं एक्स कोमा वाई कि आपका में सांगा वाई आएगा यहां मां का चेंज हो नहीं रहा है कि कुछ दिर बाद अगर यहां पर होता पार्टिकल इस जगह कि इसकी विलास्टिक यह होती रहती मास का एसका एम ही है कि देखें फिर वही बात अगर मैं इसको पीचे बढ़ाता हूं जगे पे तो आर पर प्रपेंदी पर रही है वाई आ रही है तो अगर हम देखें एंगुलर मंटम को पॉम्ला एम वी इंटु आर पर पेंदिबुलर एम वी इंटु वाई लिए और पार्टिकल अगर एक्से पर मोग करता है एक्सेस के पर्लु करता है तो फिर माई टेरों करता है तो तो इस नहीं में भी बदल कॉप सब्सक्राहें लिए नहीं कि आपका है मनीव हुआ है कि जए फिक्श्ट है में आयसे हैं कका फिक्स्ड है वो नहीं बदल रहा ते इनका इनकी भी इसका एंल पी भी डिस्टेंस यहांत अब॥ं आप से गरा है वम्हेन के शर्जातर लिमनकी निला, ऩी माशन भी हो कि भी और ये अर्भट इस के क। यहां पर क्या जाएगा यहां पर क्या जाएगा आपका यहां पर आपका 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 यहां इस तरह से इस उड़ाग्या शुटिंग कर दो यह यह दुन घूनोंगे घूम रहे तर पाटिकल यहां तब डरस भी क्लोक्वाइज तो दोने किंदिशन में जो आपका गांतर्फ में ई corrupted इस ने के यहां पर इम्ड़ कैसा एगा इंवाड शख़फद यहां पर पाइंग और यह अ यहां कि आब कि आपका सढ़ीए है ऐसे डेलेक्शन भी होने से नहीं हुगा कि वाल्य फिक्स होने से भी नहीं होगा दोनुचीज़आं आपकी अपकी फिक्ष्ट होंगी तभी आप बोल सेपते हो जो का एंगुलर्य मुमेंटम है वो क्या है जान है कि अध्य रोगीवाथ झाल जाल अग्यां कर दो कि एंगुलर पुमेंटम आप पार्टिकल एक्जी क्या है यूनिफॉर्म सब्सक्रान चलद कर रहा है इस तरह से थिक है कि मांस इसका यह और विलॉस्टी क्या है मानने जिए इसकी विलाश्टी नियुक्त है वो भी है तो यह उनिफॉर्म है बदले की नहीं सेंटर के बाओ अगर देखें इसका एंगुलर मोमिन्टम तो एंगुलर मोमिन्टम जो आएगा एबाओट इस सेंटर सेंटर देखें बाई यह जाएगा पोजिशन वेक्टर आपका जिसकी जो वैल्यू कितने यह रिडियस के बराबर वैल्यू क्या जाएगी रिडियस के बराबर क्लियर है तो यहां से लोग देखें एंगुलर मेंटम एम वी आज पर प्रपेंडिब्लर एंवी इंटू कैपिटल आर हो जाएगा कि एंवी आर आपका अंसर आता है चाहां किसी भी पोजिशन पर उपको फरक में बढ़ता किसी भी पॉइंट पर आपको हमेशा एंवी आंसर है क्यों माने जब पार्ट भूंते यहां पर आ गया तो विरॉस्टी इस डिरेक्शन में हो जाएगी पुजिशन में आपका ऐस अगर पार्टिकल क्लॉक्वाइस करेगा रोटेशन तो अंदर की तरफ कैसे आर वेक्टर उपर की तरफ है देखो ऐसा और वी तरफ मोड़ रों अंदर इस डिरेक्शन आएगी जिस आर को आगे बढ़ा लो ऐसे प्लॉक्वाइस घूम रहे है इस आर को उपर बढ़ा लो का आर कि तरफ है प्लॉक्वाइस करें ड्लॉक्वाओस है अंदर को यह इसे आर को वोल ढ़ल जर एंधरा क्मुम कॉवादस आर म क कि तर लुक्वारा है खीजिजिए रही जरों को यह हैं आर वहीं थे देखो मैंने हैं पार्टिकर अगर्वाल्व कर रहा है तो आप में अधाल मेंटम हो इंवर्ण डीरेक्शन भूंगा इसके जो एंगर मेंटम है वह कितना है मैं में घॉप आरा रहूंक कि डारेक्शन पे अंधरी तरह है खाश्का मतलब आप इंवर्ण प्रॉस समतर क्यों हो गया भाई इन्वार्स एंडवाइस वर्षा और इसका उर्टा जाएगा अगर एंटी क्लोक्वाइस भूम रहा है तो इस केस में आ जाएगा आउटवार डिरेक्शन में क्लोक्वाइस भूम रहा है तो इन्वार्स और एंटी क्लोक्वाइस भूमेगा तो आउटवार डिरेक्शन में आपका आ जाएगा यहां पर भी एंगर मेंटम क्या है अंदर इस तरफ है यहां पर भी एंगर मेंटम क्या है अंदर इस तरफ है वेले दोनों जगह फिक्स है तो डिरेक्शन भी फिक्स है इसलिए बोल सकते हैं जो एंगर मेंटम इस पार्टिकल का वो कॉंस्टंट है अबाउट इस सेंटर जो की पार्टिकल आपकर कर रहा है युनिफॉर्म सब्रोंशन एंगर मेंटम आपकर पार्टिकल कि निवीम के समद्र सकत्राइब आपकर तो इस सींगे बाट मेंटम पार्टिकल एंगर ओन्यु द्रॉंप्राइब आपकर एंगर मनें द्रॉंपर्ण जो को एंगर आपकर अधिए जो में आपकर आपकर 156 और आप जी रिमेंस कॉंस्टेंट आप एंगुलर मोमेंटम की ना तो करेक्शन बदलती है ना ही वेल्यू बदलती है जब आपका कोई पार्टिकल यूनिफॉर्म सर्क्लर मोशन कर रहा हो और उस पार्टिल का आपने एंगुलर मेंटम निकाला किसके बाउट और सेंटर के बॉट सेंटर के बहुत जबाब पता करूबे तो इस तरह से आपका आंसर आ जायएगा में क्लियर है प्रिशे वीआपका इन्वरेंटम पॉइंट और आत्गुलर मंटम अपका किसी पॉइंट मास्क पार्टिकल का हैं एपर पार्टिकल है कि अपिश्nor लेखो आपॉष्ट कि मान लीजी आपका इस तरी से आपको इस तरह शृक्त हौन उतल इसलिए अगर मैं इस तरी तहों Drik इसा है यह आपका वाइट बोर्ड में नहीं है इसका प्लेंट इसका प्लेंट जो है ऐसा है प्लेंट वाइट बोर्ड यह मान लीजिए इसके एक्सिस है यहां से कोई पार्टिकल है आपका जो इनिफॉर्मली मूब कर रहा है और इस अभी डारेक्शन है इसकी यह अंदर की और है और यह कैसी है बाहर की विरॉस्टी भी है और यह विरॉस्टी मानने चेक भी है ठीक है अब अगर मैं एक पॉइंट मान लेता हूं इस जगे पे पॉइंट ओ झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कि यह क्वेश्चन हो गया आपका एक पार्टिकर इस अगर पात पे घूम रहा है और उसके एक्सिस पर से एक पॉइंट हुए उसके वाट और हम एंगर वंटर में निकालते हैं इस पार्डियों का कॉंस्टेंट है यह सिर्फ वैल्यू कॉंस्टेंट है उसकी डिरेक्शन फ इस समय यहां जो हम देख रहें तो पार्टिकर आपका बाहर आ रहा है तो अब इसको टादो कि यह क्या पुड़िलार हो गया यह स्मॉल ए हो गया अब अगर मैं इससे ऐसे मिला दो इस पार्डियल को यह जाएगा आपका कि आर वेक्टर जिसका मौट आपका आएगा रूट कि आर इस्वायर प्लस एस्वायर के पराबर आप जहां से देखो जो विलॉस्टी इस समय ऐसी है अरे जड़े एक्सिस पर ही तो है रिलॉस्टी भाई तो सरकल है आपका वह वाई बोर्ट के पर पेंडिगर प्लेन है जैसे अब दा रहा हम चुआ है जोब लगदिया और आपके तरह को आ रहा होगा मतलद जो आपकेता इसी है पर लस्टी अपने क्या बना रहे है नाइंटी डिग्री अचे टिकए थे कि आर वेक्टर एंड हो ब्हुर्टी वेक्टर और वेस परपेंडिब्लों टीछ अदर हैंस जो आपका एल वेक्टर उसका बॉड क्या जाएगा मास पाड़ियों का एम उसकी स्पीड भी और आप परपेंडिब्लर कार्च की परपेंडिब्लर ही है जो आर्प की वैल्यू आजाएगी सीधी वो क्या जाएगी आपके पास मुझी सरकल रहे इस तरह का अब समझे इस बात को यहां पर एक सर्कल दे रखा आपको इस तरह का और यह आपकी एक्सिस है तो अगर्ण किसी पॉइंट को मिला जैसे यहां पर मिला दिया फिर यहां पर मिला दिया ऐसे इस जगे पर इस तरह को आपको क्या बना रहे हैं कि इसके पॉइंट की दूर्य हुएसे कह रहे हैं कि बराबर जो कि इसे के बराबर रहेगी यहां पर करें वह नहीं आपके पास आपके नहीं रहेगी नहीं रहेगी क्योंकि यहां पर आगर्ण कि आखे जट क्यों कि और इसको मिलाद तो इस अब कि फिर वही रहेगी कि और बोस्ति जो है आपके वह वा क्या में इसके रहा है तो अंदर तो हम जानते हैं और वी दोनों पर और दोनों पर बनाता है पिए जी कि आपके पास क्या को कि राइट है करेंगे पहले तों पार्ल कर देंगे इस तरह से कि एसे प्रफ्हारा है जिए भाहर लिए निसेंट करने है और बाहर की तरफ दें हैं अभार इसको मोर दीजिए डिर्चे जो आए यह तरह को पास अगर इसको मैं ऐसे लिया हूं किस तरह दें भूंब रहा है जिए घुम्राइब का कि क्लॉकवाइज है कि वी जो मैंने ब्राइब कर दोड़ा है आपको धान समझने पड़े कि बास वी क्या है जड़ एक्सेज पर है यहां जो डारेक्शन आएगे एंगलर मोमिंटम की वो इससे 90 बनाते हुई आए कि से आर वेक्टर से और जैट तो वैसे ही 90 है दोनों से ही तिर्शा ऐसा आएगा है तो इसको ताफ तिर्शा बना दो बाहर कि और ऐसा जड़ाइक से लिए तो इसके लिए जब यहां पर होगा पाटिकल डिरेक्शन ऐसे आएगी यह वेक्टर की इस वाले एक्सिस के पर पेंडी बनाते हुए यहां पर जो विरॉस्ती है वो तो आपके आउटबर डिरेक्शन में है ही तो विरॉस्ती को आउटबर में इस तह से दिखा रहा हूं अब जब आपको सेम फिगर में इधर से अपने ऐसी तो ऐसा आएगा 90 बनाता हुए यह वेक्टर आपका जब पार्टिकल यहां पर होगा आपके पास किस तरफ अंदर इस रहोगी डिरॉस्ती विरॉस्ती आपके अंदर की तरफ इंवर्ट डिरेक्शन में यह आपका आर वेक्टर था अपका इस तरफ आए वेक्टर 90 बनाता हुए अब यह अपकी वाला ओ प्सन तो यह फो पॉइंटम पॉइंटम और चुका है तो भी आंगलर मोंटम के बारे बहुत सारी बच गये मैंने आज जो एंग्लर मोमेंटम कवर किया है इस पॉइंट और पार्टिकल निकालते हैं किसी पॉइंट के और तो आपका इस तरह से निकालना है कोशन से मैं कुछ आपको करवा दिये अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाँगा अंग्लर मोमेंटम और पाइनाइट साइज बौडी और चुक्त है तो बात के बाते नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा आज के लिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्ष्र